जहिन सथियो, साथियो आज हम इस वीडियो में बिस बहुत ही महत्पून सवाल कराने जा रहे हैं, जो आपके आने वाले परिक्षा में पूछे जाएंगे, तो वीडियो को पूरा अंतक देखिए, तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। आपका सही जवाब होगा, ओप्शन सी, 103 पाक सवाल नमबर दो, फुटबॉल में कौन सी गैस भरी जाती है? आपका ओप्शन है, A. हाइड्रोजन, B. नाइट्रोजन, C. कार्बन, D. हिलियम आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. हिलियम सवाल नमबर तीन, किस देश में शादी करने के लिए एक दूसरे की पत्मी को चुराना पड़ता है? आपका ओप्शन है, A. भारत में, B. पश्चिम अफ्रीका में, C. अमेरिका में, D. इजरायल में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन B. पश्चिम अफ्रीका में सवाल नमबर चार, किस देश में गाए को दहेज में दिया जाता है? आपका ओप्शन है, A. पाकिस्तान में, B. भारत में, C. साउट सूडान में, D. चीन में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन C. साउट सूडान में सवाल नमबर पाँच, किस गाव में कभी बारिश नहीं होती है? आपका ओप्शन है, A. मशीन राम में, B. शंकर्पु में, C. गहमर में, D. राजा खेरा में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन A. मशीन राम में सवाल नमबर च्छे, डिश टीवी में डिश का आविशकार किस देश में हुआ था? आपका ओप्शन है, A. भारत में, B. वेस्ट इंडीज में, C. अमेरिका में, D. पाकिस्तान में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन C. अमेरिका में सवाल नमबर साथ, किस शहर में कुवारे लड़के को लाथी से मारते हैं? आपका ओप्शन है, A. लखनव में, B. जोडपुर में, C. मुंबई में, D. हर्याना में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन B. जोडपुर में सवाल नमबर आठ, एक हरगोच एक बार में कितने बच्चे पैदा कर सकता है? आपका ओप्शन है, A. बारह बच्चे, B. पंदरह बच्चे, C. चौबीस बच्चे, D. पैतीस बच्चे आपका सही जवाब होगा, ओप्शन C. चौबीस बच्चे सवाल नमबर नौ, किस देश में परीक्षा के समय हेलमेट पहनना पड़ता है? आपका ओप्शन है, A. आर्मेनिया में, B. थाइलंड में, C. नेपाल में, D. बांगला देश में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन B. थाइलंड में सवाल नमबर दस, किस देश के शहर में चान्दी के सिक्कों की बारिश हुई थी? आपका ओप्शन है, A. जापान के, B. चीन के, C. रूस के, D. वेस्ट इंडीस के आपका सही जवाब होगा, ओप्शन C. रूस के सवाल नमबर ग्यारा, किस जानवर के दाथ तूटने के बाद तुरंथ नए आ जाते हैं? आपका ओप्शन है, A. खरगोश के, B. मगरमच के, C. घडियाल के, D. उटबिलाव के आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. उटबिलाव के सवाल नमबर बारह, दुनिया की सबसे कठिन भाशा कौन सी है? आपका ओप्शन है, A. हिंदी, B. इंग्लिश, C. संस्कृत, D. माइद्रीन आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. माइद्रीन सवाल नमबर तेरह, कितने मच्छर आपके शरीर का पूरा खूर जूज सकते हैं? आपका ओप्शन है, A. टेन हजार, B. पचास हजार, C. टेन लाख, D. बारह लाख आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. बारह लाख सवाल नमबर चौदह, किस देश में ट्रेन रोड पर चलती है? आपका ओप्शन है, A. भारत में, B. चीन में, C. रूस में, D. जापान में आपका सही जवाब होगा, ओप्शन B. चीन में सवाल नमबर पंद्रह, कौन सा फल्क खाने से मच्छर सबसे ज़्यादा कारते हैं? आपका ओप्शन है, A. सेब, B. जामुन, C. अनार, D. केला आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. केला सवाल नमबर सोलह, श्री राम की बेटे कुश की पत्नी का क्या नाम था? आपका ओप्शन है, A. पार्वती, B. यशोदा, C. सुमीता, D. कुमुदा आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. कुमुदा सवाल नमबर सत्रह, राफिल उडाने वाली पहली भारतिय महिलाक कौन है? आपका ओप्शन है, A. अन्जनी, B. शिवानी, C. मिराबाई, D. रेखा देख आपका सही जवाब होगा, ओप्शन B. शिवानी सवाल नमबर 18, बुनिया में सबसे ज़्यादा मीट कौन सा जानवर खाता है? आपका ओप्शन है, A. मगरमच, B. शीर, C. लकरबग्ध, D. बाग आपका सही जवाब होगा, ओप्शन D. बाग सवाल नमबर 19, किस जानवर का पेशाब रात के अंधिरे में चमकने लगता है? आपका ओप्शन है, A. गाई का, B. कुता का, C. बिल्ली का, D. चुहा का आपका सही जवाब होगा, ओप्शन C. बिल्ली का आपका सही जवाब होगा, ओप्शन B. कंटोला बिल्ली काEC झाओब होगा ओप्शन है, ओुहाई एसका 5, कि、 पुहाई खस्मेटी कमके सही जवाब होगे बिल्ली का अंपका अंपका झाल झाल